आज हम पढ़ेंगे कक्षा 10, हिंदी कोर्स B की पाठ्य पुस्तक स्पर्ष भाग 2 से मीरा के पद के MCQ तो आईए शुरू करते हैं पहला प्रश्न, मीरा भाई का जन्म कब और कहां हुआ? और इसका सही उत्तर है प्रश्न 2 मीरा के पद किसको संबोधित किये गए हैं? क मेवाड के राणसांगा को ख अपने अराध्य को ग अपने पती को घ अपने पिता को और इसका सही उत्तर है ख अपने आराध्य को प्रश्न 3 मीरा कौन सी भाषाओं की कवित्री मानी जाती हैं? क गुजराती और राजस्थानी ख हिंदी और गुजराती ग हिंदी और मराठी ग सभी और इसका सही उत्तर है क गुजराती और राजस्थानी प्रशन चार मीरा की शादी किस आयू में हुई क बारा वर्ष की आयू में ख ग्यारा वर्ष की आयू में ग तेहरा वर्ष की आयू में और ग सत्रा वर्ष की आयू में इसका सही उत्तर है ग तेहरा वर्ष की आयू में प्रश्न पांच, मीरा किसकी शिश्य थी? कव संत रवी दास, ख संत रे दास, ग संत रवीश डास, घ संत दास और इसका सही उत्तर है ख संत रह दास प्रश्न चे है, किसको बचाने के लिए श्री कृश्ण ने नर सिंग का रूप दारन किया था? क भक्त प्रहलाद का ख भक्त एरावत ग भक्त एहलावत ग सभी और इसका सही उत्तर है क भक्त प्रहलाद प्रश्न साथ मीरा भाई किसकी चाकर बनना चाहती थी? क राजा की ख प्रहलाद की ग कृष्ण की ग विश्नुजी की और इसका सही उत्तर है गः कृष्ण की प्रश्न आठ दूसरे पद में मीरा भाई श्याम की चाकरी क्यों करना चाती है कः श्री कृष्ण के नस्दीक रहने के लिए खः कृष्ण के लिए गः कृष्ण का हार सिंगार करने के लिए घार दोहे लिखने के लिए और इसका सही उत्तर है का श्री कृष्ण के नस्दीक रहने के लिए प्रश्न नौ हरो महरी भीर मीरा किस पीड़ा को दूर करने को कह रही है का घर छोड़ कर आने की पीड़ा खा श्री कृष्ण के दर्शन ना पाने की पीड़ा प्रश्न 10. मीरा वाई ने श्री कृष्ण के रूप सौंदरे का वर्णन कैसे किया है? और इसका सही उत्तर है प्रश्ण 11 और इसका सही उत्तर है मुझे दासी बना लो प्रश्ण 12 सुमरन पास्यों खर्ची का क्या तात पर्य है क जेब खर्च के रूप में प्रभूस्मरण को पाऊंगी ख जेब खर्च के लिए बहुत रुपए मिलेंगे ग याद करने से ही पैसे प्राप्त हो जाएंगे घ इन में से कोई नहीं और इसका सही उत्तर है क जेब खर्च के रूप में प्रभूस्मरण को पाऊंगी प्रश्न तेरह मीरा श्रीकृष्ण को पाने के लिए क्या क्या करने को तयार है क बाग बगीचे लगाने को ख उँचे बहल बनवाने को ग दासी बनने को घ सभी और इसका सही उत्तर है घ सभी प्रश्न चौदह हरी आप हरो जनरी भीर इन पंक्तियों पर प्रकाश डालें क हे इश्वर आप अपने सभी भक्तों के दुख हरते हैं ख हे प्रभू मेरी पीर हरो ग हे प्रभू हरी जन की पीर हरो घ कोई नहीं और इसका सही उत्तर है क हे इश्वर आप अपने सभी भक्तों के दुख हरते हैं प्रश्न पंद्रह मीरा का हरदय क्यों अधीर है का मीरा ने कोई गलत काम किया है खा मीरा का हरदय श्री कृष्ण से मिलने के लिए अधीर है गा मीरा का हरदय यमुना तट पर जाने के लिए अधीर है खा क्योंकि आधिया राद बीद गई है इसलिए मीरा का हुरदय अधीर है और इसका सही उत्तर है खा मीरा का हुरदय श्री कृष्ण से मिलने के लिए अधीर है प्रश्न सोलह उचा-उचा महल बनाओँ बिच-बिच राखों बारी से क्या अतात परे है क, श्री कृष्ण के उँचे उँचे महल के बीच में खड़े होने की बारी मेरी है श्री कृष्ण उँचे महलों में मुझे रखेंगे ग, मीरा श्री कृष्ण के उँचे महल के बीच खिड़कियां फुलवारी बनाएंगी ग उपरयुक्त सभी और इसका सही उत्तर है ग मीरा श्री कृष्ण के उंचे महल के बीच खिड़कियां फुलवारी बनाएंगी प्रश्ण सत्रह बुढ़तो गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर पंक्ती का भाव है और इसका सही उत्तर है ग दृपदी की प्रश्ण उननीष आप बढ़ायो चीर में आप किसके लिए आया है क इश्वर, ख विष्ण, ग शिव, घ कृष्ण और इसका सही उत्तर है घ कृष्ण प्रश्ण बीस पदों में कौन सा भाव मुख्य है क दास्य भाव, ख मैत्री भाव, ग सखा भाव, घ पती भाव और इसका सही उत्तर है क दास्य भाव प्रश्ण बीस मीरा श्री कृष्ण के दर्शन किस रंग की साड़ी पहन कर करना चाहती है क केसरियरंग, खा योगी रंग, ग कुसुम्बी रंग, घ नारंगी रंग और इसका सही उत्तर है ग कुसुम्बी रंग प्रश्न बाईस मीरा हर रोज सुभा उठकर किसके दर्शन करना चाहती है का श्री राम के खा अपने पती के गा श्री कृष्ण के गा पिता के और इसका सही उत्तर है गा श्री कृष्ण के प्रश्न तेईस यमना जी रे तीरा का अर्थ है का यमना जी से दूर खा यमना के भीतर गा जमना जी का मंदिर गा यमना का तट और इसका सही उत्तर है गा यमना का तट प्रश्न चौबीस क्रिश्न व्रंदावन में क्या करते हैं का मुर्ली बजाते हैं खान रृत्य करते हैं गा गाएं चराते हैं गा का और गा दोन और इसका सही उत्तर है गा का और गा दोन प्रश्ण 25 एरावत हाथी को बचाने के लिए श्री कृष्ण ने किसको मारा का हाथियों के जुंड को, खा नर्सिंग को, गा मगरमच को, गा कोई नहीं और इसका सही उत्तर है गा मगरमच को प्रश्ण 26 मीरा आधी राथ को श्री कृष्ण को कहां पर मिलना चाहती है क अपने घर पर, ख घर की चत पर, गा यमुना के तट पर, गा मंदिर में और इसका सही उत्तर है गा यमुना के तट पर प्रश्न 27, मीरा वाई को श्री कृष्न की सेवा में कौनसी जागीर प्राप्त होई? क सेवी का बनने की, ख सामरिया के दर्शन पाने की, ग हरदय का अंधिकार दूर करने की, ग भाव भक्ती की और इसका सही उत्तर है ग भाव भक्ती की प्रश्न 28, मीरा वाई श्री कृष्न की लीला का गान कहा करती थी? अ remembrance किनारे, गवरंदावन की गलियों में और इसका सही उत्तर है गवरंदावन की गलियों में प्रशन ऊन तीस मीरा श्री कृष्न के पास रहने के कौन से पाइदे बताती हैं का उसे हमेशा दर्शन प्राप्थ होंगे खा उसे श्री कृष्ण को याद करने की जरूरत नहीं होगी गा उसकी भाव भक्ती का सामराज्य बढ़ता ही जाएगा गा सभी और इसका सही उत्तर है गा सभी प्रश्न 30 मीरा के भक्ती भाव का सामराज्य कैसे बढ़ेगा का मीरा के श्री कृष्ण के पास रहने से खा मीरा के नृत्य करने से गा मीरा के गली-गली घूमने से गा मीरा के दोहे लिखने से और इसका सही उत्तर है का मीरा के कृष्ण के पास रहने से मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मधुकलर्स चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें